जी फ्रेंड्स, आज उबलते पानी में मूंगफली की एकदम ठंडी के लिए ख़ास एकदम रामबाण recipe हम दो तरह के आपको बताएँगे। तो फ्रेंड्स, Rupa ki rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, मेरी आज की recipe अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा और हमसे जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो recipe बनाने के लिए हमें चाहिए मूँगफली। अभी सर्दियों का मौसम आ गया फ्रेंड्स और मूँगफली हर जगह पर आपको मिल जाएगी, मार्केट में बहुत आसानी से भी मिल जाती है। तो कच्ची मूँगफली है, अगर आप यूपी बिहार से तो आपको तो बहुत ज़्यादा ही आसानी से मिल जाएगी। और ये थोड़ी सी जो कच्ची मूंगफली है इसे हम धो लेते हैं क्योंकि इसके ऊपर जो छिलके हैं ना गंदे से हैं, तो इसे साफ़ करके recipe बनाइएगा। अगर साफ़ सुथरे हैं तो आप उसे इसी तरह से भी बना सकते हैं बिना धोए हुए। मूंगफली को अच्छे से धोकर हमने साफ़ कर लिया। अब देख पा रहे होंगे कितना ये सफ़ेद हो गया, इसका सारा पानी भी निकाल लिया है। ऐसे ही तो मूंगफली को भिगोकर खाने के बहुत सारे फ़ायदे हैं। तो चलिए एक बर्तन ले लीजिएगा, किसी तरह का बर्तन ले लीजिए जिस तरह का आपके पास हो, और उसमें एक लीटर पानी डाल लेना है। मूंगफली हमने वज़न में 500 ग्राम से इतना है और इसे जब पानी गर्म हो जाए तो उसमें सारे मूंगफली को डाल दीजिए। ऐसे तो ये मूंगफली काफ़ी ज़्यादा ये फ़ायदेमंद है, आयरन कैल्शियम से भरपूर है, इसमें भर भर के आयरन कैल्शियम पाए जाते हैं और ये हमारे हेल्थ के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है। अभी सर्दियाँ चल रही है तो आप इसे ज़रूर बनाइएगा। और इसमें देखिए अच्छा सा उबाल आने लगा है क्योंकि पानी हमारा गर्म था तो मूंगफली है जल्दी से ये उबल गई है, देख पा रहे होंगे। लेकिन इसे हम 10 से 12 मिनट कम से कम उबालेंगे तो इसे हम कवर कर देते हैं ताकि ये अच्छे से पक जाए। जो मूंगफली है वो अच्छे से फूल जाएगी, पकेगी तो इसे कवर कर देते हैं और 10 से 12 मिनट बाद इसे चेक करेंगे। तो चलिए इसे हम थोड़ी देर के लिए रहने देते हैं, उसके बाद इसे हम देख लेते हैं। तो चलिए 10 से 12 मिनट हो चुके हैं और ये देखिए हमारे इधर मूंगफली है वो कितने अच्छे से फूल गए हैं, ये पक गए हैं। आप मैं आपको दिखाऊंगी भी कि पकने के बाद ये किस तरह से हो जाते हैं और इसका सही पहचान क्या है। recipe हम जो बनाएंगे तो किस तरह का हमें पका हुआ चाहिए, ज़्यादा तो नहीं पक गया, इस तरह से हमें नहीं चाहिए। इस तरह से एक मूंगफली को इसमें निकाल लीजिए और इसे बीज को निकाल कर इसे चेक कर लीजिए। इसका जो ऊपर का छिलका है अगर आसानी से निकल जाते हैं फ्रेंड्स तो समझिए कि बहुत अच्छे से ये रेडी हो गया। बस हमें इतना ही पकाना है। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं हो तो प्रेशर कुकर में आप दो सीटी लगा लीजिएगा, एकदम फटाफट से काम हो जाता है। और ये देखिए हमारा मूंगफली अच्छे से तैयार हो गया है। तो अब इसे बस छान लीजिए, ज़्यादा इसे ओवर कुक बिल्कुल भी मत कीजिएगा। और ये देखिए सारे मूंगफली हैं जो उबल गए हैं, इसे पानी से छान लीजिए। अभी बहुत गर्म है तो थोड़ा सा जब ठंडा हो जाए तो सारे छिलके से इसे मूंगफली को निकाल लेना है। मूंगफली में उबली पानी है ना, इसे ठंडा करने के बाद हेयर वॉश कर सकते हैं। इसे दो मुँहे बाल है ना काफ़ी हद तक अच्छे हो जाते हैं रेगुलर यूज करने से। और ये देखिए हमारे जो मूंगफली हैं उसके दाने हैं वो निकाल लेते हैं। इसे फटाफट निकाल लीजिएगा, ये घर में कोई और हो तो सहायता ले लीजिएगा, जल्दी से ये तैयार हो जाएगी। और ये देखिए इस, इस तरह का सारे को निकाल लेना है। फ्रेंड्स, ये मूंगफली ना काफ़ी ज़्यादा ये फ़ायदेमंद होती है। ठंडी के मौसम में ना सर शरीर को ये गर्माहट देने में काफ़ी ज़्यादा ये मददगार होता है। और इसमें भर भर के आयरन कैल्शियम पाए जाते हैं और ये खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी। आप चाहें तो इस तरह से मूंगफली को छील कर भी आप ले सकते हैं फ्रेंड्स, लेकिन आज मैं आपको बिना छिलके लिए ही मैं आपको recipe बताऊंगी क्योंकि छिलके ही काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं, आयरन कैल्शियम से ये भरपूर होता है और ये काफ़ी ज़्यादा ये फ़ायदेमंद होता है। तो आप इसे छिलके को बिल्कुल ना फेंकें, छिलके सहित ही recipe को बनाएं। तो सारे बीज को हम एक ग्राइंडर जार में डाल लेते हैं। ये भले ही देखने में थोड़ा सा लग रहा है ये कच्चा मूंगफली था, तो बनने के बाद जब ये थोड़ा सा पानी डालकर इसे पीसेंगे ना तो बहुत ज़्यादा ये फैल जाता है। ये देखिए ये पेस्ट बनकर इस तरह से तैयार हो जाता है। पेस्ट इस तरह का बनाइएगा ना कि ज़्यादा ना ये मोटा हो और ना ही ये पतला हो, बस ये थोड़ा सा बारीक जैसा हो, इस तरह से। ज़्यादा पेस्ट नहीं बनाइएगा और ना ही ज़्यादा इसे दरदरा बनाइएगा। इस तरह से इसे पीस कर तैयार कर लीजिएगा। अब एक गैस पे चढ़ा लेंगे कढ़ाई। इसमें ना हमने एक चम्मच देसी घी का इस्तेमाल किया। फ्रेंड्स, अगर आपको recipe बना के तुरंत खाना है या एक आध सप्ताह के लिए बना रहे हैं तो आप बिना घी के बना सकते हैं, लेकिन हम इसे महीनों दिन तक खाएंगे। पूरी सर्दी तक इसे बना कर रख लिया जाए तो ये बिल्कुल भी नहीं ख़राब होगी। अगर एक चम्मच घी में इसे आप अच्छे से भून के रखिएगा तो आप बिना घी के भी आप बना सकते हैं अगर आपको परहेज हो तो, या फिर खाना अगर नहीं पसंद हो तो। सारे पेस्ट डालने के बाद थोड़ा सा हम ग्राइंडर को भी धोकर ले लिए, क्योंकि इस recipe में पानी की हमें ज़रूरत नहीं है, तो पानी हमें लगेगी नहीं, इसीलिए इस वक्त थोड़ा सा धोकर साफ़ कर लीजिए और इसे अच्छे से भून लीजिए। सबसे ज़रूरी होता है ना कि recipe ज़्यादा स्वादिष्ट और टेस्टी बनेगी, इसके लिए हमें छः से सात मिनट अच्छे से भुनाई करना है, तभी तो स्वाद है जो निखर के आएगी इसमें। गैस का फ्लेम मीडियम रखिएगा और अच्छे से इसे भुनाई कर लीजिएगा छः से सात मिनट, ताकि इसका कच्चापन है ना वो बिल्कुल ख़त्म हो जाए। आप देख पा रहे होंगे ये किस तरह से हो गया। अब हम ले लिए हैं पाँच खजूर। इसमें इतना recipe के लिए ना इतना खजूर पर्याप्त है। खजूर में ना काफ़ी अच्छा में ना विटामिन्स होता है, आयरन होता है काफ़ी मात्रा में, भर भर के कैल्शियम इस सबसे ये भरपूर होता है। इसे हमने पेस्ट बना लिया है, आप इसे ज़रूर शामिल कीजिएगा डाइट में फ्रेंड्स। ये बहुत ज़्यादा ये फ़ायदेमंद होता है ठंडी के मौसम में, कहें तो ये सेहत का ख़जाना है, हमें ज़रूर यूज़ करना चाहिए। और ये हमने लिया है गुड़, जितना हमने मूंगफली लिया था ना उसका तिहाई भाग हमने मिठास के लिए गुड़ लिया है। गुड़ को ना छोटे-छोटे टुकड़े में काट लिया है ताकि हमारी recipe है वो जल्दी बन जाए, क्योंकि इस तरह से काट के लेने से होता है क्या ना, जो गुड़ होता है ना जल्दी पिघल जाता है, जिससे कि recipe हमारी काफ़ी जल्दी और आसानी से बन जाती है। तो इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लीजिए। आप देख पा रहे हो कि जो हमारा पेस्ट है वो कढ़ाई में चिपक रहा है, लेकिन बिल्कुल भी मत घबराइए। जिस तरह से ये धीरे-धीरे मेल्ट होगा ना गुड़, उस तरह ये आसानी से सारे अपने आप ये छोड़ देते हैं।
तो देखिए तीन से चार मिनट में अच्छे से ये किस तरह से तैयार हो गया है। बहुत ही अच्छी इसमें से खुशबू आने लगी है। गुड़ जो है ना और खजूर हमने जो डाला है वो हमारे हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा है। सर्दी खांसी जुकाम में भी बहुत फ़ायदा देता है। और चीज़ें होती है ना जिसे मिक्स करने से ना काफ़ी ज़्यादा हमारे हेल्थ को काम करता है, जैसे कि गुड़ हो गया, मूंगफली और खजूर, ये सब चीज़ों को एक बार खाया जाए ना तो हमारे शरीर को बहुत ही ज़्यादा लाभ मिलता है। ये हमने लिया है जायफल। ये तो आपको पता है कि हमारे सर्दियों में हमारे शरीर के लिए कितना ये फ़ायदा है। बड़े बुजुर्ग बच्चे सभी के लिए ये रामबाण है। तो हमने आधा जायफल को कद्दूकस कर लिया। इससे स्वाद तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, बल्कि हमारे शरीर का भी ना बहुत ज़्यादा ये ख्याल रखता है। ठंडक में ना बहुत ये गर्माहट देता है शरीर को, जो सर्दी खांसी जुकाम से बचाए रखता है। और थोड़ा सा हमने इलायची को कूट कर ले लिया है ताकि इसमें सेहत का ख्याल रखते हुए स्वाद का भी ख्याल रखे। इसीलिए अगर आपको पसंद हो तो ही आप इसमें इलायची डालिएगा फ्लेवर में। और ये देखिए हमारी जो recipe है बनके तैयार हो गई फ्रेंड्स। लेकिन अभी हम इसको दो तरह से recipe बनाएंगे, क्योंकि हमारे यूपी बिहार में ना ये बहुत ज़्यादा बनती है और सर्दियों का मौसम है ना तो इसे तो बनाना बनता ही है। तो थोड़ा सा इस तरह से हम निकाल लेते हैं, क्योंकि mungfali ka इस तरह से आप हलवा भी बनाकर खा सकते हैं। गर्मा गर्म इसे खाइए, बच्चे बड़े बूढ़े कोई भी खा सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा हमारे शरीर को लाभ पहुंचाता है। और इस तरह से दो तीन मिनट बाद एक डो तैयार कर लीजिए, क्योंकि इससे हम दूसरी recipe बना के तैयार करेंगे जिसे आप महीनों दिन तक खाएंगे बिना फ्रीज़ के। और एक थाली ले लीजिए, इसे उल्टा करिए, थोड़ा सा चिकनाई के लिए घी लगाकर और सारे जो मिश्रण है ना उस डो को इस तरह से फैला दीजिए और तीन चार मिनट ना अच्छे से मसल लीजिए ताकि चिकनापन हो जाए। अब इसे एक शेप दे दीजिए जैसा आपको पसंद हो। इसे आप अपने मनपसंद शेप दे सकते हैं और इसे ठंडा कर लीजिएगा। ये बहुत ज़्यादा ये गर्म है तो हमें इस तरह का शेप दे दिया। आपको जैसा मन करे वैसा आप इसे काट सकते हैं। बर्फ़ी का शेप दे सकते हैं या फिर काजू कतली का शेप होता है ना उस तरह का दे सकते हैं, या फिर आपको जैसा भी इच्छा करे। मैंने कुछ इस तरह से काट लिया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बेहद ही सॉफ्ट है, खाते ही मुंह में घुल जाइए। एक एक पीस है ना जो सेहत की चाबी है, तो आप इसे ज़रूर खाइए क्योंकि इसमें भर भर के आयरन कैल्शियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है। आप हलवे के रूप में खा सकते हैं, मिठाई के रूप में खा सकते हैं। बिल्कुल काजू कतली की जो स्वाद होता है ना फ्रेंड्स, इस तरह के स्वाद आता है। आप इसे डब्बा में भर लीजिए, आप इसे महीनों दिन तक खाइए, बिल्कुल भी नहीं ख़राब होगी। सुस्ती हो या फिर शरीर में ऐंठन हो या जकड़न हो तो बहुत ज़्यादा ये काम करती है। या घुटनों में दर्द हो या कटकट की आवाज़ आती हो मांसपेशियों से, तो आप इसे खा सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा ये फ़ायदेमंद होती है। आप इसे सर्दियों में बनाकर बीस से पच्चीस दिन तक लगातार खाइए फ्रेंड्स, आपको काफ़ी ज़्यादा आपको फ़र्क नज़र आएगा और आपको बहुत ही अच्छा फील भी होगा। तो फ्रेंड्स, आज की हमारी ठंडी की खास recipe अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दें। Bye friends.